नमस्कार, मैं दानिश अंसार और आप देख रहे हैं पीआरबी। आपने एक गाना सुना होगा कि रजिया गुंडों में फंस गई। Nitish kumar की स्थिति भी ठीक वैसे ही है, लेकिन थोड़ा बदलाव है। यहां Nitish kumar गुंडों में तो नहीं फंसे हैं, लेकिन Nitish kumar अपनों में जरूर फंस गए। इस बार JDU की जो कमान है वो संजय झा के पास है। JDU जो चल रही है पार्टी वो संजय झा और ललन सिंह। ललन सिंह कौन है, संजय झा कौन है, वो जान लीजिए। संजय झा बीजेपी के करीबी है, संजय झा जिनकी बीजेपी से नजदीकियां है। और ललन सिंह का क्या कहना, ललन सिंह तो प्रधानमंत्री मोदी के सोफे पे एक साथ बैठते हैं। प्रधानमंत्री मोदी से ललन सिंह की बहुत ज्यादा करीबी है। उस बीच Nitish kumar को लेकर के जिस तरीके से अभी ब्रेकिंग न्यूज आई, खबर आई कि किस तरीके से बीजेपी Nitish kumar पे अब जो है कई समझौते Nitish kumar ने बीजेपी से कर लिए, कई नुकसान JDU ने झेल ली, बीजेपी ने झेल ली, लेकिन इस बार जो समझौता है वो CM की कुर्सी से Nitish kumar को करना है। बीजेपी के पूर्व केंद्रीय मंत्री, उनका बयान आया है। बीजेपी ये लगातार दबाव Nitish kumar पे बन रही है कि नीतीश अपनी CM की कुर्सी छोड़ दे। इसको लेकर के जो ब्रेकिंग न्यूज चल रही है वो आपको बताएंगे किस तरीके से कहा जाता है कि पहले हाथ पकड़ा है Nitish kumar ने, अब लोगों ने Nitish kumar का सर पकड़ लिया है। नीतीश ने कई समझौते कर दिए, कई मांग नीतीश की थी लेकिन माना नहीं गया। चाहे वो पटना यूनिवर्सिटी को सेंट्रल यूनिवर्सिटी बनाने की मांग नहीं माना गया, bihar को विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग नहीं मानी गई, कृषि मंत्रालय देने की बात नहीं मानी गई, लेकिन अब स्थिति यह हो गई है कि Nitish kumar से जो है CM की कुर्सी मांगी जा रही है, यह दबाव बनाया जा रहा है। खबर क्या है, आर्टिकल क्या है, वो एक बार आप देख लीजिए, फिर उसके बाद बताते हैं आपको किस तरीके से Nitish kumar जो है वो गुंडों में नहीं अपनों में फंस गए हैं। किस तरीके से, जिस तरीके से राजा की जान हंस में होता है, शिकार हंस को किया जाता है, डैमेज हंस को किया जाता है, किस तरीके से नीतीश की, की जहां जान बसती है, जो नीतीश के करीबी है, राजा को मारने से पहले प्यादे मारे जाते हैं, उसको नुकसान पहुंचाया जाता है, वो स्थिति Nitish kumar के साथ हो रहा है। अब बीजेपी बड़ी मछली है, आपको पता है, आ रहे हैं खबर पे अभी, बड़ी मछली है बीजेपी। बीजेपी का पुराना इतिहास है, जहां पे बीजेपी कमजोर होती है, जहां बीजेपी छोटे भाई की भूमिका में होती है, वहां पार्टी को तोड़कर, उसके सांसद और विधायक को तोड़ करके पार्टी में दो फाड़ करा करके फ्रंट फुट पे आ जाती है। ये बीजेपी का पुराना इतिहास है। और बीजेपी के पूर्व केंद्रीय मंत्री ने कई बार ये बयान दे चुके हैं कि इस बार आने वाले चुनाव 2025 bihar विधानसभा चुनाव में बीजेपी बड़े भाई की भूमिका में चुनाव लड़ेगी। ये सब चीज तो चल ही रहा था, अश्विनी चौबे का ये बयान आ ही चुका था, लेकिन इस बार बयान देखिए कितना बड़ा है। बीजेपी किस तरीके से Nitish kumar पे दबाव बना रही है CM की कुर्सी छोड़ने का। आप आर्टिकल एक बार देखिए, फिर उस खबर पे आते हैं कि नीतीश को किस तरीके से अपने जो है अपनों में नीतीश किस तरह फंस गए। देखिए, ओबीसी का समय खत्म, अब दलित दलित बनेगा CM. बीजेपी के पूर्व केंद्रीय मंत्री के बयान से bihar में बड़ी हलचल। जाति बिना कुछ भी नहीं, बीजेपी ने नीतीश पर बढ़ाया दबाव, कर दी दलित CM की मांग। Nitish kumar कुर्मी समाज से आते हैं, जो ओबीसी में है, ओबीसी के नेता है, राजनीति करते हैं ओबीसी की, लेकिन अब बीजेपी चाहती है वहां पे दलित CM कोई हो। बीजेपी ये भी चाहती है कि हम बड़े भाई की भूमिका में रहे। केंद्रीय मंत्रियों ने, पूर्व केंद्रीय मंत्रियों ने कई बार बयान दे चुके हैं, बीजेपी के नेता ने बयान दिया है कि इस बार बड़े भाई की भूमिका में बीजेपी चुनाव लड़ेगी। क्या कुछ कहा है पूर्व केंद्रीय मंत्री ने, बीजेपी के नेता ने, बीजेपी किस तरह दबाव बना रही Nitish kumar पर, देखिए पढ़िए। रविवार को यह कहकर नई सियासी हवा दे दी गई है कि ओबीसी मुख्यमंत्री का समय खत्म हुआ, अब दलित समाज से मुख्यमंत्री बनना चाहिए। उन्होंने एक निजी टीवी चैनल से बातचीत में कहा कि bihar की जनता अब बदलाव चाहती है, सबको मौका मिला, अब दलितों को भी मौका मिलना चाहिए। संजय पासवान ने इस मांग के लिए कैंपेन चलाने की बात भी कही। देखिए आगे उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि मेरी मांग है कि bihar में किसी दलित को मुख्यमंत्री बनाने का मौका मिले। congress ने bihar में अपने कार्यालय के, अ, कार्यकाल के दौरान बारह जातियों के लोगों को मुख्यमंत्री बनाने का काम किया। नब्बे के बाद से bihar में सवा दो मुख्यमंत्री हुए, यादव समाज से या कुर्मी समाज से, और कुछ महीना के लिए जीतन राम मांझी जी मुख्यमंत्री बने। कुल मिलाकर जिस तरीके से देश में दलित की राजनीति, पिछड़ों की राजनीति चल रही है, उस बीच Nitish kumar के ऊपर जो थोपा जा रहा है कि CM की कुर्सी से समझौता कर लीजिए और दलित चेहरे को मुख्यमंत्री बना दीजिए, तो दलित चेहरे की तलाश जो है वो बीजेपी चाह रही है कि दलित जो है वहां मुख्यमंत्री बने Nitish kumar के लिए। जो इकबाल Nitish kumar का bihar की राजनीति में अपनी पार्टी में था, वो इकबाल Nitish kumar का ढहता जा रहा है, कम होता जा रहा है। अब आते हैं कि किस तरीके से Nitish kumar जो है वो कमजोर पड़ रहे हैं, किस तरीके से अपनों से वो घिर गए हैं, किस तरीके से वो दबाव में काम कर रहे हैं और क्या विकल्प Nitish kumar के पास अभी है जब बीजे, जब बीजेपी जो है इतना दबाव Nitish kumar पर बना रहा है। देखिए, देखिए पिछले दिनों की घटना पे आप आइए तो देखिए केसी त्यागी का इस्तीफा ले लिया गया, जो Nitish kumar के खास थे। केसी त्यागी को क्या कह के इस्तीफा लिया गया? ये खबरें चल रही है कि केसी त्यागी अपनी मर्जी से इस्तीफा दिए, लेकिन ये कहा जा रहा है, राजनीतिक पंडित ये कह रहे हैं कि केसी त्यागी बीजेपी पे हमलावर रहते थे, कई बयान ऐसे दिए जिससे आला कमान नाराज हुआ, उसको लेकर के Nitish kumar पे दबाव था कि केसी त्यागी को हटाए और Nitish kumar के साथ जो दो लोग हैं जिनका पार्टी पे मजबूत हाथ है, संजय झा और ललन सिंह, ये दोनों बीजेपी के करीबी हैं। अब ये दोनों ने संजय झा को हटवा दिया, माफ कीजिएगा इसको, केसी त्यागी को हटवा दिया प्रवक्ता से। दूसरा ये चीफ सेक्रेटरी delhi से भेज दिए गए, delhi से गए चीफ सेक्रेटरी वहां अपॉइंट कर दिए गए। कहा जा रहा है कि ये बीजेपी माइंडेड वो भी है। और देखिए नई डीजीपी भी आ गए। तो ये सब के बदलाव जो है वो delhi के इशारों पे हो रहा है, मतलब delhi की सत्ता के इशारों पे हो रहा है, बीजेपी के इशारों पे हो रहा है। और Nitish kumar के करीबी संजीव हंस पे ईडी सीबीआई की दबिश, दीपक कुमार पे ईडी सीबीआई की दबिश, ये जो Nitish kumar के करीबी आई, आईएएस ऑफिसर है उन पे भी दबिश दी जा रही है। कल तक आपने क्या सुना था ईडी सीबीआई के बारे में, ये विपक्ष के घर जाती है, लेकिन अब देखिए किसका दरवाजा ठक खट खट खटा रही है, जो Nitish kumar के खास है, नीतीश के करीबी है। अब नीतीश के पास विकल्प क्या है? आपने चिराग पासवान से जुड़ी खबरें लगातार देख रहे हैं, किस तरीके से तीन सांसद जो है उनके वो बीजेपी के संपर्क में ये खबर चल रही थी।
और उस बीच पशुपति कुमार पारस जो उनके चाचा थे उसको अमित शाह ने अमित शाह ने बुला लिया मुलाकात के लिए। तो चिराग की पार्टी की टूट की खबर वो मीडिया में लगातार चल रही है। अब आप देखिए Nitish kumar को लेकर के केसी त्यागी का इस्तीफा, ये तमाम चीजें चल रही। तो अब नीतीश के पास क्या विकल्प है? और बात जब CM कुर्सी की आ गई है कि CM कुर्सी से समझौता, तो क्या Nitish Kumar CM कुर्सी से समझौता करेंगे नहीं करेंगे, ये देखना दिलचस्प होगा। तो नीतीश ने इतने समझौते कर लिए, अब नीतीश के पास विकल्प क्या है, नीतीश क्या करेंगे? क्या नीतीश के पास एकमात्र विकल्प जो है इंडिया गठबंधन है? क्योंकि तेजस्वी यादव, लालू यादव जो है इंडिया गठबंधन जो है महागठबंधन, वो तो Nitish kumar को वेलकम करने के लिए भी तैयार है। उनके विधायक कई बार जो है वो बयान दे चुके हैं कि नीतीश का वेलकम है, स्वागत है इंडिया में। तो क्या Nitish kumar के पास जो एकमात्र विकल्प बचा हुआ इंडिया गठबंधन में आना, उस विकल्प को लेकर नीतीश कुछ विचार करते हैं, नीतीश उसमें आते हैं नहीं आते हैं, ये देखना दिलचस्प होगा। लेकिन Nitish kumar इस वक्त अपनों में घिर गए हैं, Nitish kumar इस वक्त एनडीए गठबंधन में फंस गए हैं, जिस तरह से रजिया गुंडों में फंस गई थी। हमने आपको पूरी जानकारी दे दी कि क्या क्या कुछ जो है bihar की राजनीति में चल रहा है। चिराग चाहे एलजेपी की बात कर ले या JDU की बात कर ले। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही, मिलता है वीडियो से हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।